एमेन, हालेलुया, हालेलुया, एमेन, और हमारा सब्जेक्ट फ्राइडे का क्या है? छुटकाराई है, हालेलुया, एमेन, और आज हम लोग परमेश्वर के वचन से देखेंगे, या तो मैं एक बुच्छा हुआ जीवन जी सकता हूँ, या तो मैं एक अगनी से बरा हुआ जीवन जी सकता हूँ, या तो मैं अपने लाइफ को रिवाइवल में देख सकता हूँ, या तो मैं अपने लाइफ को डिक्लनाइनेशन में देख सकता हूँ, नीचे जाते हुए दे यहां पे हम है, आलेलुया, एमें, तो जहां आप जाओगे, वहां जागरती आएगी, जहां आप नहीं जाओगे, वहां जागरती नहीं आएगी, पवित्र आत्मा का मौदूद रहना काफी नहीं है, जब तक कि आप वहां ना जाओ, और वहां पे पवित्र आत्मा आपको इ बाइबल कहती है जब परमेश्व ने दुनिया को बनाया उसके पहले पृत्वी बेडॉल और सुनसान थी और पवित्र आत्मा उस बेडॉल सुनसान चीजों के उपर जो टूटी-फूटी थी तोहु अब बोहुत ही सत्यनास हो चुका तो उन सारी चीजों का उसके उपर रहा रहा था पवित्र आत्मा हालेलुया हना अगर अगर अपन तोड़ा पीछे जाएंगे अब मैं जादा आपको थियलॉजी नहीं पढाना चाहता हूं लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं परमेश्व ने पहले सबसे पहले कहले उत्पत्ति अध्य एक-एक में उत्प अकाश और पृत्वी की स्रिस्टी की परमेश्वर ने क्या किया अकाश और पृत्वी को बनाया उसके बाद क्या लिखा हूँ है दूसरी आयत परमेश्वर का आत्मा जल के ऊपर मंद राता था चर्च यहां पर बहुत बड़ा भेद है बाइबल कहती है उत्पत्ति अध् में आकाश और पृत्वी की रचना की और तुरन दूसरे वचन में लिखा हुआ है पृत्वी बेडोल और सुनसान पड़ी थी और गहरेजल उसके गहरेजल में था अंधिकार था कैसे परमेश्वन ने कुछ चीज बनाया और वो बेडोल और सुनसान हो सकता है सोचो परमेश्वन ने अकाश और पृत्वी को बनाया और दूसरी आयत बोल रही है कि जो प्रभू ने बनाया वो टूटा पूटा था तो हूआ ब हूँता सब नश्ट हो चुका था क्यों? क्योंकि अध्याए एक एक में और अध्याए एक दो में कई सालों का एक गैप है मतलब अध्याए एक एक और अध्याए एक दो के बीच में कुछ हुआ था और क्या हुआ था मालू मैं अध्याए एक एक में जब परमेश्वर ने स्रिष्टी की रचना की उसके बाद ही शैतान ने परमेश्वर से बलवा किया और शैतान को नीचे प्रिथिवी पर गिराया गया और प्रिथिवी छत्यनास हो गई सब फोटफाट डाला एमेन जब वो नीचे गिरा सब खतम कर डाला उसने जब स्वर्ख से वो नीचे गिराया गया Bible कहती है ऐसा नहीं शैतान नीचे गिरा तो वो पलस्तरवान के घुम रहा था ऐसा कही नहीं लिखा Bible कहती है जब उसको नीचे फैक दिया गया तो वो पृत्वी पर आ गया पृत्वी को उसने अपने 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 गुसे के खारण अपने चिल के कारण उसने तहस नहस कर दिया आपको पता है शैतान का एक नेचर है गुसा एक नेचर है एग्रेसिव एवन जैसे उसको नीचे गिराएगा अच्छा परमेशन नहीं ये बनाया परमेशन नहीं बनाद फेग दो ऐसा सब किया है उसने और बाइबिल कहती पृत्वी बेडोल सुनसान एकदम बिना रूप रंग के पड़ी थी जिसको परमेशन नहीं अच्छा सुन्दर बनाया शैतान जब वहाँ पर आगया पहले शैतान सुर्ग में था उसको जब नीचे गिराया गया उसने सब थोड़ भोट डाला मतलब नीचे गिराया पुरे स्वर्गडू तो को नीचे गिराया गया सब खतम कट डाले हो लोग ने एमेन वो एक एड आता था था ना एक एड याद आ रहा है मेरको आप लोग को याद आ रहा होगा जब हम लोग बहुत चोड़े हैं हम लोग भी है 90 किट्स हैं एमेन मतलब हम लोग 90's में पैदा हुए हैं तो हमारे समय पे TV चलती थी ब्लैक इन वाइड नी कलर टीवी पर रिमोट वाली TV नहीं होती थी वो होती थी उसमें आता था एक एड आता था मच्चड हूँ मैं लूई मेरा नाम बिमारी पहलाओं मलेरिया पहलाओं एमेन तो सेम शेतान का भी यही काम है हालेलुया मच्चड हूँ मैं लूई मेरा नाम एमेन शेतान हूँ मैं लूसी फर है मेरा नाम एमेन जहां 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 तहस नहस करूँ बाइबल कहती है उस सुनसान जगे में उस परिस्तिती में बाइबल कहती है पवितरात्मा वहां मौझूद था लेकिन पवितरात्मा की केवल उपस्तिती से वहां पे काम नहीं हुआ बाइबिल कहती ही परमेश्वर भी वहाँ पे था तब भी काम नहीं हुआ लेकिन जब परमेश्वर ने बोला उज्जियाला हो तो बाइबिल कहती है परमेश्वर ने जैसी बोला वहाँ पे उज्जियाला हो गया वैसे ही परमेश्वर इस यहाँ पर है पवितरात्मा यहाँ पर है आमेन और परमेश्वर ने हम लोग को चुना है अपना वचन भेज करके जब हम कहीं पर भी जाएंगे क्योंकि प्रभू आपर है पवितरात्मा वहाँ पर है लोग उस बेदारी के आग को ले करके जब हम बच्छन को स्वतंद्र करेंगे वहाँ पर काम होने लगेगा हालिलूया केवल हम लोग बोल रहे आत्मा वर्सा करते वर्सा करते आत्मा की आग आजाए आजाए कैसे आएगी भाई आग जब उतरी इसलोगी बाईबिल कहती है. पेदो हम की किताब में जैसे पहावुतरात्म की आग की उतनी वहाँक की यह जीव बनके तो वह खाली जगें पे लिए वह लोगों के उपर गिरी एमन तो पहलीटरात्म हम को शूता है और हमारे द्वाराए काम करता है अब से अपनी प्रातना बदलना है आग भेज पहले मेरे जीवन में मेरे कलीस्या के जवानों में मेरे कलीस्या के लोगों में जब इन में आगा जाएगी और बाइबिल कहती है सब हम लोग सते नासकट डालेंगे मतलब बाइबिल कहती है कि परमेशर ने येशु मसी को इसले चुना ताकि वो शैतान के कामों को क्या करे नाश करे, एमेन तो आज हमारा विशे कुछ ऐसे ही है और मैं समझाने को मैं 10-15-20 मिट लूँगा आपका आपके अंदर इस वचन को दालना चाहूँगा एक example के साथ में लेकिन हमारा जो मूल वचन होगा आज का वो होगा, प्रेरी तो किताब अद्ध है उननाईस निकालेंगे, तयार है प्रेरी तो अद्ध है उननाईस, इसको निकाल के रखेंगे उननाईस, एक मिटे, और एक और वचन हो निकालेंगे तयार हैं? एमेन प्रेरी तो सौरी, उनननाईस निकालेंगे हमारा मूल वचन, उनननाईस का सत्रा, अठारा, उनननाईस रहेगा और उसके साथ साथ हम एक और वचन को निकाल के रखेंगे, प्रेरी तो अद्ध है सत्रा, उसका चौबिस से, एमेन एमेन, ठीक है? यस, तयार है एमेन कुछ समय हम लेंगे, एमेन प्रासाठालाब, रोकोठो, रोबो से तेरे बे, हालेलुया एदा सुनेंगे, हम लोग जागरिती की बात कर रहे है तो पहले हम लोग जागरिती की बात करने के लिए वचन को पढ़ेंगे तो यहार है? यस हम लोग निकालेंगे, प्रेटी किताब अपद्ध है 19, उसका 17, 18 और 19 प्रेटी अध्याइश, उसका 17, 18 और 19 वचन यह बात इफसुस के रहने वाले सब यहूदी और युनानी भी जान गए और उन सब पर भैचा गया और प्रभु येशु की नाम की बड़ी बढ़ाई हुई जिनोंने विश्वास किया था उन में से बहुतेरों ने आकर अपने अपने कामों को मान लिया और प्रगट किया जादू करने वालों में से बहुतों ने अपने अपनी पोथियां इखटी करके सब के सामने जला दी और जब उनका दाम जोडा गया तो पचास हजार चांदी के सिक्कों के बराबर निकला इस प्रकार जब ये सब चीजें होने लगी बाइबिल कहती है कुछ हुआ वाँ पर हम लोग आगे देखेंगे परेड़ी तो अध्याइज अठारा उन्ने इस बीस में कुछ हो रहा है अमें उसको हम लोग देए कि लेकिन बाइबिल कहती है जो हुआ उसमें बाइबिल कह रह परमेश्वर का बचन फैलता गया और वहां पर रिवाईवल आ गया लेकिन इसको हम लोग देखेंगे लेकिन उससे पहले मैं आपको बात आना चाहता हूं कि परमेश्वर ने हमें अपना मंदिर बोला है एमें हालेलू या अगर हम लोग पुराने नियम में जाएं और हम विश्वासी है और कई बार लोग बोलते हैं कि अरे विश्वासी में दुस्ट आत्मा कैसे हो सकती है एमें सही बात है विश्वासी के अंदर आत्मा विश्वासी के जीवन में रहती है उसके अंदर नहीं रहती है लेकिन उसके जीवन में वो रहती है अगर हम लोग मत्ती 21 को पढ़ेंगे, खोलेंगे नहीं, अपने पढ़े हुए हैं, Bible कहती है, येशु मसी ने पहली बार एक सोटा मारा, ये पास्टर लग बहुत अच्छा से बताते हैं, सोटा बनाया, वो मारा वैसी में तुमको भी मार रहा हूं इसलिए, सफाई कर रहा हूं, बोलते हैं ना, तो येशु मसी ने एक सोटा बनाया, ये वो मन्दिर में गया था, जैसी वो अपने एक मंदिर में गया, Bible कहती है, मंदिर में जैसी उसने प्रवेश किया, कहां किया? प्रवेश किया, तो उसने क्या देखा? बहुत सारे लेंदेन करने वाले लोग वहाँ पे वैफार कर रहे है और शैतान का भी काम क्या है बाइबिल कहती शैतान बहुतायत की लेंदेन के करण नीचे गिराया गया अगर हम लोग कॉंटेक्स्ट में पढ़ेंगे शैतान भी बहुत तायत की लेंदेन में नीचे गिराया, बाइबिल कहती ही वहाँ पर बहुत लेंदेन हो रहा था जैसे एशु मसी ने अपने भवन को देखा उसके अंदर एक जलन हुई और उसने सोटा बनाया और सब को बहार निकाला और वो धंदा कहां चल रहा था? मंदिर में चल रहा था लेकिन अगर पुराने नियम में जाएंगे इधर सुनेंगे अपन फिर जल्दी से भगेंगे पुराने नियम में अगर हम लोग जाएं मंदिर के बारे में पड़ें तो परमेश्वर ने मंदिर बनाने की विधी बताया था लोगों को कि तुमको मंदिर कैसा बनाना है ठीक है अगर हम लोग थोड़ा लंबे में न जाए थोड़ा शौट में इसको समझे परमेश्वर ने जब मंदिर बनाने की प्रक्रिया बताई तो परमेश्वर ने लोगों को बताया, मुसा को बोला कि मंदिर में तीन द्वार होंगे एक होगा भारी स्थान, एक होगा पवित्र स्थान और एक होगा महा पवित्र स्थान, तो कितने स्थान होंगे? तीन स्थान एक हो तब भारी समला की एक भारी स्थान मतलब आउटर कोड, इनर कोड and most holy कोड मतलब मंदिर में तीन स्थान होगे, एक एक जगा रहेगी भारी, उसके बाद पवितर स्थान, उसके बाद महा पवितर स्थान और परमेश्वर ने बोला की मेरी जो उपस्तिती रहेगी वो भारी स्थान में नहीं रहेगी पवित्र स्थान में नहीं रहेगी वो कहां रहेगी महा पवित्र स्थान में अती महा पवित्र स्थान में मेरी उपस्तिती वास करेगी हालेलूया तो यह पुराने नियम का मंदिर था लेकिन एक समय आया अगर हम लोग पढ़ेंगे यहन, sorry, प्रेरिदो किताब अध्याई सत्रा, उसका हम लोग पढ़ेंगे 20 से, एक मिट मैं बता रहा हूं आप लोग को, सत्रा का, हम लोग 22, 24 पढ़ेंगे, पढ़ेंगे, सुनेंगे, ठीक है? प्रेरिदो अध्याई सत्रा, उसका 22 से 24 वचन तर, तब पॉलुस ने अरी यूपोकुस के बीच में खड़े होकर कहा, हे एंथेस के लोगो, मैं देखता हूं कि तुम हर बात में देवताओं के बड़े मानने वाले हो, क्योंकि मैं फिरते हुए, जब तुमारी पूजने की वस्तुओं को देख रहा था, तो एक ऐसी वेदी भी पाई, जिस पर लिखा था, अंजाने ईश्वर के लिए, इसलिए, जिसे तुम बिना जाने पूछते हो, मैं तुम्हें उसका समचार सुनाता हूं, जिस परमेश्वर ने प्रतवी और उसकी सब वस्तूओं को बनाया, वैस्वर्ग और प्रतवी का स्वामी होकर, हाथ के बनाए हुए मंदिरों में नहीं रहे, यहां परमेश्वर का बचन कह रहा है परमेश्वर ने मोजस को बोला कि तुमको मंदिर बनाना है but that was old covenant, amen new covenant में परमेश्वर का बचन कह रहा Paulus बोल रहा है कि hello man कि परमेश्वर जो है तुमने एक मंदिर बना है उसमें अंजान इश्वर लिए नोन गौट लिख दिया तो हमनों ने क्या पड़ा सबसे पहले परमेश्वर ने जब उनको मंदिर बनाने को बोला तो क्या बोला? Outer court, holy place and holy of holies ठीक है? तीन चीज़ इसको समझेंगे लेकिन परमेश्वर का ये plan temporary था क्या था? temporary था कि अगर कोई लहू भी चड़ा रहा है तो एक साल के लिए चड़ा रहा है एक साल के लिए लेकिन Bible कह रही है यहाँ पर कि परमेश्वर ने मंदिर बनाने की विधी बताया Holy, outer court, holy and holy of holies समझ में आ रहा है? Receive कर रहा है यहाँ पर प्रभु का बचन कह रहा है यहाँ पर stiffness भी बोलता अब यहाँ उसको निकालेंगे नहीं लेकिन यहाँ पर Paulus बोल रहा है कि एंथियास के विश्वासियो परमेश्वर तुमारे हाथ के बनाई हुए मंदिर में नहीं रहता है Hallelujah Amen मतलब परमेशर मंदिरों में नहीं रहता अर्थात जो परमेशर मुसा को मंदिर मनाने को बोलता अब वो वहाँ पर नहीं रहता हो लेकिन परमेशर मंदिर में कहां रहता था Holy Place में Amen लेकिन Bible कहती है पहला कुरंटियो 6 का उनने इस निकालेंगे Amen मेरा प्राण जो है वो Holy Place है Amen लेकिन जो मेरा Spirit है मेरा आत्मा है वो Holy of Holies है जहां पर परमेशर वास करता है मतलब परमेशर मेरी आत्मा में रहता है Amen मेरी आत्मा पवितर आत्मा का क्या है Mandir है I am a Temple of God But मेरा शरीर में नहीं हूँ मेरा प्राण में नहीं हूँ लेकिन मेरा जो रियल में हूँ वो मेरा Spirit है समझ में आ रहा है Yes Receive कर रहा है Yes तो परमेशर ने मंदिर के बारे में बुला You are a Temple of God और येशु मसी बोल रहा है मत्दी 21 में कि मंदिर को जब येशु मसी ने देखा तो जैसे येशु मसी मंदिर में गया पुरान ने येम का मंदिर मतलब outer court inner court समझ में आ रहा है न तो बहारी स्थान पवित्रस्थान और महा पवित्रस्थान तो जो जहां पे गंदगी थी वो कहा था बहारी स्थान पे था वैसे ही body पे ने लुगा येश एक विश्वासी के अंदर पवित्रात्मा रहता है लेकिन डुष्ट आत्मा उसके अंदर नहीं रहता था you cannot be possessed by the devil but you can oppress by the devil मतलब आप पवित्रात्मा अपके अंदर है एमें लेकिन शैतान आपके अपर कबजा नहीं करेगा अर्थात आपको possess नहीं करेगा ग्रसित नहीं करेगा लेकिन हाँ आपके उपर उपर इसे दबाव बना सकता है तो कई बार क्या होता है समझ में आये जर्च spirit, soul, body मेरा आत्मा holy of holies है जहां पर आत्मा रहता है पुराना नियम क्या है परचाई है नया नियम क्या है असलियत है एमेन shadow है वो ठीक है receive कर रहे है आगे बढ़ेंगे पलो ठीक है न लेकिन एक विश्वासी के जीवन में भी डुष्टात्मा के काम को हम देख सकते जैसी उस मंदिर में मत्ती के 21 के मंदिर में क्या हुआ था Bible कहती है कि वहाँ पर भी एश्व मसी ने देखा उसने कोड़ा लगाया और Bible कहती एश्व मसी ने सब को बाहर निकाल दिया और ये actual deliverance है एमेन छुटकारे का मतलब जो चीजे चल रही है उसको निकाल देना एमेन लेकिन छुटकारा ये नहीं है कि आज एक संडे को में आया पास्टर प्लीज प्रेइ फो मी डुस्ट आत्मा लगके जी और मैंने हाथ रखा और यू और प्रिपेर तुम अपने मन में प्रिपेर कर किया थे आस तो निकलेगी एमेन और तुम भी हिलने लगे पास्टर भी खुजवा अच्छा वीडियो बन गया मेरा एमेन लेकिन उसके बाद दो संडे के बाद फिर आये भाया फिर से ना मिरको गबरहाड हो रही थी टेलिवरेंस जो है छुटकारा जो है छुटकारे पे छुटकारे पे नहीं जाना है अलाइफ मतलब कि हमारा जो लाइफ है ना डेलिवरेंस पे डेलिवरेंस पे नहीं जाना है डेलिवरेंस से डोमीनियन में जाना है डोमीनियन के बाद डिसाइपलशिप में जाना है Amen, हम मसीरों के सिर्फ इसले नहीं बुलाएं, आप संडे पास्टर प्रातना, बिमारों काई प्रातना, नहीं, नहीं, यह है, we will help you, but आपका जो परवेशन ने आपको चुना, आप मंदिर हो, आपके जीवन में सफाई येशु मसी खरेगा, वो खर रहा है, लेकिन आपका जो एक बार आए, छुटकार आप आए, उसके बाद दो संडे गायाब, उसके बाद थर्ट संडे आएंगे, जब कुछ होगा, उल्टी-उल्टी होगए, यह कुछ चक्कर आए, भाया चलो, Amen, प्रातना करवाओ, लेकिन आज हम लोग देखेंगे कुछ चीजों को, Amen, तयार है तयार है, रिसीब कर रहे है, कोई चला के बोलेगा, Amen, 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 Hallelujah, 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 हम लोग देखेंगे, Amen, Amen, तो जो डेलिवरेंस है, वो क्या है, उसका एक फाइनल एंड है, Amen, ऐसा नहीं कि आज आपने चुटकारा आप आया, चार साल बाद फिर आगए चुटकारा आपाने के लिए, त के साथ एक और चीज़ होती हम लोग पिछले संडे क्या सीख रहे थे, प्रेयर इसक्राइ, प्राथना एक, क्या है, फुकार है, क्राइ मतलब, फुकार है, प्रेयर इसक्राइ, प्रेयर इसक्राइ, प्रेयर इसक्राइशन, प्रेयर एक, वारता लाभ है, और एक और वर्च है एमें लेकिन जब हम लोग तकरार करते हैं जब हम लोग एंड करते हैं जब उसको उसके विरोध में खड़े होते हैं वो final होता है हमारा चुटकारा एमें हालेलुया जब परमेश्वर ने मुसा के दुआरा मिसर से इसराइल को निकाला वो deliverance था लेकिन उसके बाद जो हुआ ना वो sanctification और purification था सबज भी आ रहा है हालेलुया तो कई बार कुछ लोग के जीवन में डुस्ट आत्माओं का काम रहता है लेकिन वो दुबारा आते हैं आज हम लोग देखेंगे क्यूं कुछ लोगों को डुस्ट आत्मा छोड़के नहीं जाती है कई बार अपन प्रात्ना करते हैं हम लोग डीमन को कमेंड करते हैं और चंगाई हो जाती है तयार है कुछ पांच पॉइंट ही उसके बाद आपनो जल्दी से आगे बढ़ेंगे तयार हैं एमेन सबसे पहला पॉइंट एमेन डुस्ट आत्मा जब चला जाता है उसके बाद बापिस आ जाता है इसलिए लोग परिशान रहते हैं क्यूं? क्यूं? सुनना आपके लिए प्रात्ना हुई क्या प्रभू को दुस्ट चुटकारा करने के जिए डून्ट नीट सेवें डेस फास्टिंग हालेलुया डेलिवरेंस इस वर डेस्परेट पीपल एंड होली स्परिड इस वर थस्टी पीपल सबज में आया? अगर आप बेकरार हो मेरे को छुटकारा चाहिए then and there you will get deliverance लेकिन कुछ लोग ऐसे होते जिनको छुटकारा मिलता है उसके बाद क्या होता है उनके साथ में दुस्ट आत्मा फिर उनको पकड़ लेता है क्यों? क्योंकि Bible कहती है कि कुछ दुस्ट आत्मा जब बाहर निकलती है वो इधर-उधर घूमती गामती है अब टाइम दिखरा मेरे को Amen अपन लोग काम करते न Sam अपन नौ बज़े को अपन लोग साथ बज़े कर देते और आप लोग भी उसको देखना तो बोलना कि अभी तो साथ बज़े ठीक है, प्रेस गौड अपन स्वर्ग में है और स्वर्ग में घड़ी नहीं है Amen कितने लोग स्वर्ग में है, Alleluia कितने आत्मे जुटे लोग बैटे हमारे बीच में Amen Receive कर रहें, जबस पांच पॉइंट मैं इसलिए बताना चाहिए, We will pray for everyone Okay, जितने लोगा है प्रातना के लिए We will pray and we will see the breakthrough Amen Confrontation का तक्रार का मतलब होता है Father in Jesus name, out यह है Confrontation क्या है यह? Lekin इसके बाद भी कुछ चीजे है Amen, अब मैं क्यों नहीं जाता हम हर जगे पादरी प्रातना कर दो आप बोलो के भई, आप तो खुदी पास्टर हो Amen, आप तो आईने में अपने लिए ऐसे प्रातना करते होगे ऐसा कुछ भी नहीं है Amen, आज हम लोग देखेंगे बढ़ वो सब बताने के लिए यह चीजे बताना पड़ाएगा कुछ लोग के जीवन में फिर से डुष्ट आत्मा का अटेक क्यो होता है फिर से वोई पाप में क्यों गिरते हैं क्योंकि उन लोग कही ना कही शैतान के लिए द्वार बंद नहीं करते हैं Bible कहती है Okay, you are a believer, you are a shakti man, you are not ganga dhar Amen, आप आत्मिक वेक्ती है Amen, आप शारिक वेक्ती नहीं है Hallelujah, एक अपन बोलते हैं outer man, inner man मैं आत्मा हूँ, मेरा inner man का है शक्ती मान है, मेरा outer man का है ganga dhar Amen, जब मैं शरीर में चलता हूँ, मैं बहुत गलतियां करता हूँ मैं लडिकियों के बीचे बागता हूँ Amen, लेकिन जब मैं आत्मा में रहता हूँ तो मेरे को कुछ नहीं, मेरे को एक mission दिखता है और एक vision दिखता है तो Bible कहते कि डुस्ट आत्मा भापिस क्यों आ रहा है क्योंकि कई बार आप लोग छुटकारा पाते हो यहां पे कोई बार आप किसी को चर्च में लेकर के आ रहे हो वो वेक्ती छुटकारा पाता है वो जैसी manifest हो रहा है मतलब कि परमेश्वर ने grace दिया है निखान लेगा और वो जैसी डुस्ट आत्मा निकल जाती है वो free हो जाता है उसके बाद Bible कहती है डुस्ट आत्मा ये बाहर घूमती और चेक करती है हरा बरा देखती और वापिस आती है अगर वो वेक्ती ने अपने जीवन में कुछ दुआरों को बंद नहीं किया तो डुस्ट आत्मा उसको फिर से अटेक करेगी आलेलुया इमेन इसी लिए जब एक वेक्ती के जीवन से डुस्ट आत्मा निकलती है तो उसको तुरन प्रमेश्वर की संगती में रहना है विश्वासियों के आसपास रहना है ताकि वो एफेक्ट ना होई रिसीव कर रहे है रिसीव कर रहे है तो सबसे पहला कारण की डुस्ट आत्मा दुबारा क्यों आ जाती है क्योंकि वाइबे में लिखा है कि डुनाट गिव प्लेश तुदा डेविल क्यों बोला ये शुमसी ने शैतान को इंदी में लिखा है शैतान को अवसर मत दो इंग्लिश में लिखा है डुनाट गिव प्लेश तुदा डेविल मतलब जब आप पाप करते हो यू गिव प्लेश तुदा डेविल जब आप पाप करते हो तो आप शैतान को क्या देते हो आवसर देते हो कि वो आपके जीवन में आकर के क्या करे, काम करे Amen Hallelujah, तो पहली चीज़ जो है कि शेतान हमारे जीवन में क्यों काम करता है फस्तिंग है कि छुटकारा पाने के बाद भी मैं अगर बंद गया हूँ मेरे अंदर से डुस्ट आत्मा निकली नहीं आज आप Grace Faith family में आए प्रातना किये, पास्टर ने, लीडर्स ने प्रातना किये and you manifest, आप प्रगटी करन हुए आपने किसी को लेकर कहा है, वो बहुत उचली कुधी Amen, उसके बद आपको लगा है रहार भाईया, यहाँ छुटकारा हो गया दो संड़े के बाद आप कोई दूसरे चर्च में लेके चले गए वहाँ पे भी अरातना चल रही है, धार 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 और वहाँ पे भी सब हिलने लने लगे और आप फिर वो हुई manifest हो गई आप सुझो कि परमेश्वा है, वहाँ लेके गई थी दुष्ट आत्मा तो निकल के भागी, बोली मैं जा रहाँ, जा रहाँ, जा रहाँ, जा रहाँ अब यहाँ पे फिर की हो गया, वह इसलिए हुआ है क्योंकि वह वैक्ती ने अपने जीवन से दुष्ट आत्मा तो निकली लेकिन उसने कुछ रास्तों को बंद नहीं किया, जिसके कारण डुष्ट आत्मा बापस आ गई और बाइबिल कहती है, जब वह बापस आती है, तो साथ को लेकर के आती है अच्छे नमबर में चल रहे हैं लोग, एमें, कम्पलीशन वाले एमें, साथ को बापस लेकर के आएगी, और उस घर की दशा और भी बुरी कर देती है और फिर आप बोलते हैं, और भीया हम चर्च गए, और हालत खराब हो गई हमारी एमें, सबज में आ रहा है, रिसीब करें, तो पहली चीज़ क्या है दुष्ट आत्मा क्यों निकल पाती है, अगर सेवकाई कर रहा है, कोई दुष्ट आत्मा चिल ला रही है और मैंने बोला, बचन कडाई में, क्या कडाई में? बचन कडाई में, मं को बाहर भीजो ये परमेशर के राज में नहीं है, येशु मसी अराद न्यालों में डुष्ट आत्मा को पहले निकालता था, एमें उसकी हर सर्विस इंटरप्ट होती थी, दीमन से, तो अभी हमारे जो पास्टर्स हो गए, थोड़े से नहीं जमाने के हो गए, एमें अगर वो हमारी सबा में मैनिफेस्ट होरी, इसका मतलब यह निए वो डिस्टरप कर रही है, निकालो उसको, प्रभू ने क्रेज दिया है, अगर आप विश्वास, आप बोलोगे, लौर्ड, I don't have anointing, मेरे पास अभी शेक नहीं, आपको अभी शेक की जरुवत नहीं है, दुस्ट आत्मा निकालने के लिए, बाइबिल कहती है, विश्वासियों के चिन होंगे, कि वो मेरे नाम से दुस्ट आत्मा निकालेंगे, Amen, समझ में आरा, जल्दी जल्दी जाएंगे, Amen, तीसरी चीज, कई बार दुस्ट आत्मा हमारे जीवन में रहती है, हम लोग एस्थर, एस्थर ने जो युद्ध जी लड़ी, वो उसने युद्ध शुरू करी थी क्या, नहीं, उसके बाप दादाओं से चला रहा था, Amen, एस्थर अपने कलाइफ को जीरिदी शीविकम, वो क्वीन बन गई, वो एक रानी बन गई, लेकिन बाइबिल कहती है, कि साउल राजा को परमेशर ने जिम्मेदारी की दी, कि अब देख तू राजा बन गया है, तू पहले इनको निप्टा दे, Amen, अगर तू इनको नहीं निप्टा तो दिक्कत हो जाएगी, तू इनको पहले निप्टा, क्या बच्चे, क्या छोटे बच्चे, तू सब को निप कहती है, यह अमले की बढ़ करके इसराइलियों के लिए एक एक फंदा बन जाते हैं, गले की हट्टी बन जाते हैं, और इस कारण से, एस्थर को यह जुद लड़ना पड़ा, कई बार हमारे जीवन में जो श्राप रहते हैं, उसके कारण भी डुस्टा आत्माय नहीं जात देख इसराइध अंगिकार कर увाते हैं, लीगल राइट को ब्रेक कर वाते हैं, जो आधिकार दियें, जैसी अब आदम ने क्या किया आदम ने जब पाप किया, तो उसने कारणी अधिकार किस को दे दिया? शैतान को दे दिया, यह पास बहु ले कर रहा ना चैतान से में बा we are not generational curse we are generational blessed Amen but we can see the attack when we are in the soul we can sense it you know it very well Amen you know it Amen genetic fashion my mother my father it will not it will not that genetic problem that is a curse sickness is a curse Amen we must have good health but you don't have sickness this is a curse when the curse breaks everything goes fine Amen so what do we have to do announce we must have to do people we must have to sit for them we must have to do people tell us this problem in our family में जैसे कि तीस साल की उमर में आदमी लोग मर जा रहे हैं वो तन अपने देखे हैं गाओं में कुछ परिवार हमारे पास है वोले हमारे जित्ते लड़कों थे भाईया सब एक्सिडेंट में खतम हो गए कोई बिमारी से खतम हो गया और ऐसी बिमारी से खतम हुए है उधार करके परमेश्वर ने अपने हाथ को अलग हाथ को डाला और बरसाथ हुई वही होता है जब हम लोग भी इस चीज को बिलीब करते हैं कि येस माई फैमली एंड माई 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 जेनरेशन है सिन लॉर्ड हम उसको रेनाउंस करते हैं तो हम सैतान के लीगल राइट को रिवोक ब्रेक कर देते हैं हालेलुया उसके बाद हम एक बड़े छुटकारे को देखते हैं तो कई बार डुष्ट आत्मा इसलिए हमारे जीवन में आता है कि कुछ श्राब रहते हैं और वो बंधन को ले करके आता है लेकिन ये कोई बड़ी बात नहीं है एमें और श्राब बहु बहुत बोलता है कि मैं हूं अंदर और आफ परिशान होते हैं कि अरे यार भया मुझे ना सपना आया भया मुझे बहुत बस अपना अपना है मेरे अंदर डुस्ट आत्मा अरे नहीं है डुस्ट आत्मा Bible कहती शैतान जूट का पिता है Hallelujah वो तुमको ढराता है कि मैं तुम्हारे अंदर हूँ देखा एक simple कानी बोलूँगा time bear देख रहा हूँ बहुत जादा एक simple बहुत fast जा रहा हूँ receive कर रहा हूँ Amen आपकी आत्मा को छूना Bible कहती है कि अपन डुस्ट आत्मा को निकालते हैं किते लोग डुस्ट आत्मा को निकालते हैं निकालना चाहता है अब सब निकालते हैं मिरे को मालूम है Amen अंटी निकालती है Amen Welcome अंटी, Thank you for coming Amen अंटी आलाबाद की है, Hallelujah Amen कई बार अपन डुस्ट आत्मा को निकालते हैं जा रहा हूँ जा रहा हूँ जा रहा हूँ चला गया चला गया और रहता है वहाँ पे रहे करके क्या बोलता है चला गया और आप कैसे बोल सकते हो भी है वो बोल रह रह रहा हूँ वो बाहर रहता है और तुमको बोल रहा है मैं अंदर हूँ एमें तो कई बार आपके जीवन के लिए द्वार खोलता है केवल पाप ही शैतान को अवसर नहीं देता आपका डर भी शैतान को अवसर देता है, एमेन एक और चीज पढ़ेंगे, चर समझ में आ रहा है बोलो, we need deliverance हमें छुटकारा चाहिए कही बार एमेन, लेकिन हमको अधिकार भी चाहिए, एमेन, आखरी चीज पढ़ेंगे एक चीज होती है spiritual muscle memory spiritual muscle memory मतलब की आत्मिक मास पेशियाँ वाली याददाश है, एमेन, उर्था जो golf player होते हैं, जो golf खेलते हैं, खेर अपने पास तो अपने अबलपूर में गॉल्फ स्टेडियम कुछ है नहीं लेकिन अगर अगर बात करें, बास्केट बॉल देखा किसीने बास्केट बॉल जो खेलते हैं, उलो कि यतने लंबे-लंबे रहते हैं, अगर सपने अगर वो सो रहे हैं, उलो बोल रहे हैं कि जल्दी से बॉल मार तो लो की जो स्टाइल रहती हैं, वो सोते समय भी वो वैसी करेंगे, उनकी मसल्स ट्रेंड अप रहती है वैसी गॉल्फ वालो की अब उधारन के लिए बॉक्सिंग, एमेन जो बॉक्सिंग करता है, अगर वो सो भी रहा है अगर वो बोलेंगे, खतरा हो रहा तो एकदम अपनी पोजिशन पूटके मारने लएगा क्यों? ना चाहते हुए भी उसकी मसल्स जो है वो ट्रेंड अप हो गई है तो कई बार एक व्यक्ति डुष्ट आत्मा से बहुत जूमता है अराधना चालूई वी डोंट नीड अनोइंटिंग अल्सो हमको अभी शेक की जरुवत भी नहीं है बस अगर कोई साभी पवितर आत्मा गाना गादे वो जुमने लगेगा क्यों मालोब है उसका मसल्स ट्रेंड अब हो गया वो ना चाहते हुए भी यह देविल एक्ट है पर हंदर नहीं है ठीक है वो मसल्स के करण वक्त अभी कलिए बाइबिल कहती है हमें अपने मन का नवनी करन करना है अना एक अंटी बहुत हिलती है उसका पती में घुस्ट देख रहा है उसको मैंना क्या हो गया अरे बागल है इसका हर बार का यह जहां जाओ ऐसी करती है एमें कुछ लोग बस इंतजार करते हैं कि कहां आग वाला गाना आ जाए जैसी आग वाला गाना आया अब देखो हम तो पास्टर्स है ठीक है हम लीडर्स है देखा प्रभू काम कर रहा है नहीं यार उसकी मसल्स ट्रेंड अप है तभीक लिए वो ना चाहते हुए भी कुछ लोग को देखे होगे न काना सकते होगे काम सा हूंила हते बाया चाहत आटे कर देखा अपने गाना गारे थे योगेता से सब ऐसे थया आठीक हैसे अभी गानाका देंगे कुन से गाना का आएक्टे वो मॉजूद है यहा है थोड़े दैर थोड़े के बाद ना वो मौजू थे सुनके ही न कुछ लोग अच्छल में ये होली स्पिरिट नहीं है और ये डीमन भी नहीं है ये तुमारी मसल से है इतना कर कर के न कुछ लोगोते हैं न मैं एक्टिंग नहीं कर रहा हूँ सौरी हा ओके जस आयम टीचिंग युदा तृथ कई बार कई बार नहीं हर बार बाइक बहन करती होगी कई बार इस बाइबल के लिखी यू शाल नहीं तृथ और तृथ विल से तृथ यू फ्री sometimes we are free by God's touch but many times we are free by God's truth Amen ये सच्चा ही है Amen देखो मौहल अच्छा मनता है वाई आप अरादना कर रहे हो आप प्रचार कर रहे हो कोई उटके का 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 तृब बाजू अला बढ़े हो पावर्फुल प्रीचर है He is very powerful anointed I will call him Amen अब क्या कर रहे है अपना चर्च बाइबल कॉलेज है Amen Amen We are called to teach मैं मजाख नी कर रहा हूँ कई बार क्या होता है जो लोग उते हैं आप उन लोग ऐसे हो जाते हैं उनकी मसल से कितना कर दी है न लोगने उनको कोई सिखाने वाला नहीं मिला तो उन लोग ऐसे ही हो गए तो ये ये चीज़े भी होती है आखरी चीज़ क्योंकि अपन लोग इस चीज़ को सीखर क्योंकि हमको डूस्ट आत्मा निकालना है कितने लोग निकालने वाले है यहां निकालने नहीं देंगे आपने अपने घर के आसपास जादा है ठीक है ना पता चला तो आप बोलोगे भाई आप बैठो मैं को तेल दो मैं लगा रहा है मैं ट्राइ करता हूँ आपको यहां ट्राइ नहीं करना है बाइबल केती जाओ अपने परिवार में जाना अपने दोस्तों में जाना बुलाना उनसे उनसे बचंद शेर करना थोड़ा समय ले ले जो बोलना है वो हो ही नहीं बारा है हालेलूया कुछ दुष्टातमा इसले नहीं होती है ना दुषडातमा इसले आया ती क्योंकि वो लोग निकलती नहीं है पास्टर आता है प्रातना करता है वो भड़ से गिर जाती है पास्टर रेवली देखो वी आर प्रभू ने हमको ही बोला है कि we have the grace जो वेक्ति कर रहा है उसको प्रभू ने grace दिया है it's not हमारे own merit के करण नहीं हमारे अच्छे काम होई करण प्रभू ने grace दिया एक और चीज आपको लगता है कि परमेश्वर प्रभू के दास को इस्तमाल कर रहा है इसलिए परमेश्वर परमेश्वर के दासों को प्यार करता है ये लगता है ना आपन को यही धारन है ना God loves bury him more than me ऐसा लगता है ना लगता है मैं को लगता है बच्पन से मैं को लगता है एक दिन बहुत सारी भेडे भेडे वाली बात चल रही थी और मैंने मादरी को बला मैंने का सोन मादरी भेडे पास्टरों की नहीं होती है भेडे पास्टर को पास्टर को पास्टर को पास्टर ने रखा है उनकी रखवाली के लिए एमन आप लोगों को लगता है कि भाईया जो चरवाहा है जो पास्टर है जो लीडर है उससे प्रभू जादा प्यार करता है है हम लोग से नहीं करता है यह गलत है आपको पता है अगर सचा ही बताओं परमेश्वर आप लोगों से प्यार करता है इसलिए उसने उसको रखा है एमें परमेश्वर ने मुसा को बोला मेरे लोग मेरी प्रजा परमेश्वर ने मुसा को नहीं बोला मेरा मुसा परमेश्वर तड़ाप रहा था कि मेरे लोग को वो वाइदे के देश पे लिखे जाए लेकिन मुसा को उसने चुना कि उसका हाट सही था एमेन तो ये मैं सोच ना कि अरे रिचर्ड पिया पास्टर है परमेश्वर बहुत प्यार करता है उनसे परमेश्वर सब से प्यार करते है हालेलुया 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 तो चर समझ में आए ये मुझे बताना था ये 5-6 पॉइंट आप लोग को सुनाया मैंने कि डुष्ट आत्मा हाना छुटकारा बहुत जुरूरी लेकिन कई बार बहुत से लोग बार बार चुटकारे के लिया जाते है अब बाइबल बंद कर रहा हूं इसका मतलब ये निकी बंद कर रहा हूं Amen, now we start Okay, समझ में आ रहा है हालेलुया जिसको जाना है वो जल्दी से चले जाए हालेलुया आज अपन बारा यहां बजाएंगे Amen, okay, ठीक है Friday बहुत मुश्किल से आता है अब इसको Sunday नहीं बनाना पुनको खाना नहीं देंगे हम ठीक है सबज में आ रहा है, receive करे डुष्ट आत्मा क्यों आ रही है बार बार एक विश्वासी के जीवन में कहीं न कहीं उसने द्वार खोल के रखा है इसलिए वो बंधन में आ रहा है ठीक है, दूसरी चीज generational curses ठीक है, तीसरी चीज निकली नहीं गई चौती चीज, कि उसने अपने लाइफ को सही किया ही नहीं है ठीक है तो यह अपने कुछ कारण को देखे लेकिन हमारा जो आज का संदेश है वो यह नहीं है हमारा संदेश है प्रभू ठीक है मैंने चुटकारा पालिया लेकिन मैं इस चीज से कैसे बाहर निकलू चुटकारा केवल यह होता है चुटकारा का मतलब यह होता है कि परमेश्वर ने कुछ चीज को उखाल के फैक दिया लेकिन हम लोग को चुटकारे का जीवन जीना है वो एक अलग बात है लेकिन हमें ऐसा जीवन जीना है कि शैतान हमसे दूर रहे बार-बार शैतान आकर के भीच दाले पेड उख जाये और बार-बार हम डेलिवरेंस के लिए आ रहे है परमेश्वर पेड़ को उखाल के फैक रहा है यह जीवन नहीं जीना है हम लोगों यह confrontation का जीवन है अर्थात की confrontation मतलब की तकरार मतलब की आपके जीवन में शैतान ने कुछ लगाया और वो उख गया है और परमेश्वर उसको उखाल के फेक रहा है इसको बोलते हैं डेलिवरेंस लेकिन एक और चीज है जिसके कारण हम शैतान के कामों को नश्ट करते हैं वो है पापो का अंगिकार Amen, Confessions, Not God's Word, I value God's Word, प्रभू का बचन तो पूरा सागर है वो तो main important चीज है लेकिन मैं आपका डिस्टी कोन ला रहा हूँ पापो के अंगिकार के लिए जब आप confront करते हो, deliverance करते हो तो जो भी शैतान ने बोया है और वो उग गया है उसको परमेशर उखाल के फेक रहा है इसको confrontation बोलेंगे लेकिन confession जब हम करते है कि प्रभू मिरसे गलती हो गई है I am really sorry अब मैं नहीं करूँगा Amen, तो उसका मतलब होता है जो शैतान ने बीज लाए है उसको हम लोग effect में निला रहे वो beach को नश्ट करता है, hallelujah हमारा अंगी कार किसको अलग करता है, beach को अलग करता है, जब आपके जीवन में दुष्ट आत्म काम हो रहा है, उसके बाद अब आपके अंदर पवितर आत्मा काम करता है और आपको लगता है कि Lord this area में मैं मैं गलत हूँ, मैं यहाँ पर माफी को मांगता हूँ, वहाँ पर शेतान कुछ काम ही नहीं कर सकता, confrontation active है, मतलब चीजे सामने दिख रही है, issue के नाम से, out-out manifestation, लेकिन जो confession of sin है, अंगी कार है पापो का, वो यह नहीं है, वो proactive है, होने से पहले कुछ बड़े मेरे शरीर में उसके पहले मैंने पर मेश्वर से माफी मांग लिया और कुछ नहीं हो रहा मिरको, समझ में आ रहा है, लेकिन चर्च पर मेश्वर ने हमको केबल चुटकारे से चुटकारे के और नहीं बुलाया है, पर मेश्वर चाहता है कि हम एक revival का जीवन जिये, Amen, Amen, समझ में आ रहा ह रिसीव कर रहे हैं, Amen, एक छुटकारा पाया हुआ वेक्ति ही दूसरों को छुटकारा दे सकता है, इसलिए परमेश्वर आज आपको बोलना चाहता है, कि वो आपको एक जागरती में लेकर की जाना चाहता है, लेकिन ये जागरती को हम कब देखेंगे, कैसे देखेंगे, आज मैं आपको बताना चाहता हूँ, आपको बता है, यूदस के पास एक अच्छा पास्टर था, जीजस क्राइस, यूदस के पास बहुत अच्छे लोग थे, अच्छी संगती थी, पत्रस यहना ये सारे, विश्वासी लोग यूदस के साथ थे, लेकिन बाइबल कहती है, यूदस के पास एक अच्छा क्राउट था, यूदस के पास एक पोजिशन थी, लेकिन यूदस हाइड करता था, जिसके कारण वो नश्ट हो गया, Hallelujah, Amen, Judas has a good pastor, perfect pastor, he had Jesus Christ, but still he was hiding something, that's why he got destroyed, उसके पास best church था, best colleagues थे, best लोग थे, सब कुछ था, लेकिन उसके छुपाने के कारण वो क्या हो गया, कैसे हो सकता है, Amen, क्योंकि उसके जीवन में जागरिती क्यों नहीं आई, हम निकालेंगे, तयार है, हमारा मूलवचन, प्रेड़ीदोई किताबत है, 19, तयार है, बस थोड़े देर और, एक घंटा, और कुछ नहीं, Amen, निकालेंगे, यह अपनी फ्राइड़े की प्रातना, Amen, छोटका रहे है, It's not Sunday service, Amen, Amen, receive कर रहे है, चलो निकालेंगे अपर लोग, शत्रा, रबाश्या थाला भाहे मैंदी का धुना, 18 से, प्रेड़ीदोगे काम, अध्याए 17, 19, 18, प्रेड़ीदोगे काम, अध्याए 19, उसका 18 वचन, जिन्होंने विश्वास किया था, उनमें से बहुतेरे ने आकर अपने अपने कामों को मान लिया, बाइबिल कह रहे है, अभी अपने 19 का 20 पड़ा था अपने, इस प्रकार परमेशर का वचन, बल पूरवक और प्रबल, बल पूरवक फैलता गया, और प्रबल होता गया, मतलब कि कुछ हुआ उसके बाद एक जागरिती आगा, एक रिवाइवल आगया, एमेन, वही हम देख रहे हैं कि क्या हुआ जिसके कारण जागरिती आई, बाइबिल कहती जिन लोगों ने विश्वास किया प्रबू येशु मसी पर, वो लोगों ने आकर क्या किया, जिन लोगों ने विश्वास किया था, उनम मान लिया और प्रगट कर दिया जिसके बाद बाइबिल कहती है जादूगर लोग भी आए जो भी वो गलत काम करते थे उन्होंने सामने लेकर करके आगया और इस कारण परमेश्वर का वचन बलपूरवक फैलता गया और प्रबल होता गया मैं बात जबलपूर की नहीं कर रहा हूँ मैं बात अपने आप की कर रहा हूँ और आप की कर रहा हूँ हमारे जीवन में परमेश्वर का वचन बलपूरवक हमारे द्वारा कैसा फैलेगा कैसे प्रबल होता जाएगा जब हम लोग कुछ चीच करते हैं कुछ गलत काम करते हैं और उसको हम सामने लेकर आते हैं और उसको प्रगट करते हैं बाइबिल कहती है हम एक हिम्मत का काम करते हैं आप बोलते हैं लौर्ड भाईया इस वरी गूड बटेली आई कंफेस माई सिन तु गॉड पर प्रभू ने फिर ये क्यों बोला एक दूसरों के सामने अपने पापों को मान लो कि कि आप जाते हो प्रभू मैंने पाप कर दे अब मुझे शमा कर दे अब दुबारा नहीं करूँगा तु फैर में फिर जाओगे प्रभू फिरसे गलती हो गई और मुझे माफ करते मैं नहीं करूंगा शाम को प्रभू मेरे से फिर से गलती हो गई Yes, it has power कि हम प्रभू से माफी मांगते हैं लेकिन जब आप पब्लिक में सब के सामने अपने पास्टर के सामने लीडर के सामने जब आप जाते हो और आप बोलते हो भाईया मुझे कुछ कहना है मुझे अजाद होना है मुझे निकलना इन चीजों से Amen Hallelujah आपको लगता परमेशर साहब देखता है माफ करता आप प्रभू को हलके में लेते हो Amen उसके बाद जब आप आते हो और आप बाइबल क्या कहती है एक दूसरे के सामने पापो को मान ले और तेरे लिए प्रातना की जाएगी और तू क्या हो जाएगा जंगा हो जाएगा अपने पापो को एक दूसरे के सामने मान ले जब हम लोग कुछ चीज छुपाते हैं हम लोग नश्ट होते हैं Amen Bible में लिखा है कोई भी दीपक को जगला के पैमाने के नीचे नहीं रखता मतलब जब मैं कुछ चीज प्रकट कर रहा हूँ वो तुरुत है वो सत्य है अगर मैं सत्य को छुपा कर रहा हूँ Lord कोई नहीं देख रहा I am sorry ये नहीं है जब हम उसको सामने लेकर आते हैं भाईया पास्चर मेर से ये गल्ती होई है I want your prayer इसको हिम्मत का काम बोलते है Amen और जब आप सबके सामने अंगिकार इन चीजों को करते हो Bible कहती है जब प्रातना की जाती है आपको एक बड़ा चुटकारा मिलता है Hallelujah केवल इतना ही नहीं हिम्मत चाहिए Hallelujah कवाई देने के लिए Amen जैसी कि सबके सामने चुटकारा होता है Public चुटकारा होता है Public प्राइवेट भी होता है ये ना वैसी जब publicly हम लोग अपने confess करते हैं Yes I did it I want to get free Amen क्योंकि जब आपकेले में पाप सुकार करते हो आपका genuine repentance नहीं रहता लेकिन जब आप हिम्मत करते हो ठीक है पता चल जाए कि मैंने ये काम किया था लेकिन वो मेरा पास्ट है लेकिन मेरा प्रेजेंट कुछ और है और मेरा future कुछ और रहेगा आपका public confession करना Amen ये बात को दर्शाता है कि Yes I was wrong but now I am a God's child अब मैं दुबारा वो काम नहीं करूंगा तभी के लिए मैंने सब के सामने ये गवाई दे दी है अपने पापों को मान लिया है और कुछ religious folks अफेंगे आपको चीज़ों को छुपाने लगोगे ना चर्च आपको लेगा प्रभू किसी को बताना चले आपको बता रहा हूँ आप इसलिए बोल रहे हो क्योंकि आपको डर है आपकी इमेज का Amen Hallelujah और आप प्रभू से कब तक माफी मांगते हो आपको बुरा लगेगा तब आपको बुरा नहीं लगेगा है किने किते लोगों ने किया है हम सबने किया है चर्च Amen जब तक हमको फिल बैट लगेगा वन वी विल फिल बैट तिल देन वी विल अगस Lord, sorry Lord, I am your child Lord, please forgive me जब अच्छा लगने लगेगा ठीक है, रभू ने माफ कर दिया यार, okay लेकिन जब हम publicly में बोलते को चार्च there is a power in confessing जब हम अंधेरे के काम की उल्हाना देते हैं तो परमेश्वर की जोती आती है वहाँ पर Bible कहती है इफीशोई किताब में, Amen समझ में आ रहा है केवल इतना ही नहीं जब हम अपने पापो को मानते हैं और उसका अंगिकार करते हैं Bible कहती है येशु मसी का लहू हमें धोता और शुद करता है पावित्र करता है Hallelujah Amen तो अगर हमें जब बहुत चाहिम हो रहा है Amen अब मैं क्या करूँ नेक्स ट्राइड आपन रुक सकते हैं Amen I have to complete this जैसा भी हो वी विल से इट तो Bible कहती है जब हम अपने पापो को मानते हैं देखो We are for We have to confess हमें कांगिकार करना है अगर हम गलत है जब हम पब्लिकली बोलते हैं I did it मैं बोल रहा हैं कि जब आपसे गलती होई Bring it into light अब आपने इसको बाहर लेकर क्या हो अपने मम्मी को या अपने बापा को या अपने पती या पतनी को या अपने लीडर को जरूर शेर करे Amen मैं नहीं बोल रहा है दस लोग को बुला लो चलो आज मैं अपनी पाटी देना चाहता हूं मेरे पापो की ये नहीं आप जस्कॉल करे मुझे आजाद हो ना क्योंकि उसके द्वारा बाइबल कहती है जब इन लोगों ने जिनों ने येशु मसी पर विश्वास किये थे अपने कामों को जो उनोंने किया था प्रगट किया उसके बाद उनके अंदर परमेश्वर का वचन बल पूरवक फैलता गया और वो लोग प्रभल होते चले गए वो लोग रिवाइब होते चले गए आलेलुया एमेन सबज में आ रहा है चाहते इमेन इसलिए हमारे पापों का अंगीकार करना बहुत जरूरी है वैसी डेलिवरेंस के लिए भी जब आपका छुटकारा होता है और अंगीकार दोनों साथ साथ चलता है जब आपका छुटकारा प्रभू करता है तो आपको अंगीकार भी करना जरूरी है ताकि अब शेतान के उन दुवारों को बंद करे और अपने conscious अपने मन को बोले अब मैं दुबारा ये काम नहीं करूँगा एमेन ठीक है मैंने किया था इसलिए मैं सब के सामने बता रहा हूँ लेकिन अब मैं एक बहतर जिंदिकी जी रहा हूँ क्योंकि मुझे परमेश्वर का काम करना है एमेन लेकिन कई लोग इतने परिशान है और वो लोग अभी भी कुछ चीजों में हैं मैंने एक एक जैम्पल को लेकर के सुनेंगे एमेन इसको लेकर के आने दर भी तैयार है तैयार है हालेलुया रोशा ठाला बारा बाबा बाबा तैयार है बहुत जल्दी है एमेन ये ठीक है रिसीब कर रहे हैं येस हमेशा के मेरा कहने का मतलब है चर्च हम लोग को छुटकारे का जीवन नहीं जीना है एमेन लॉंग स्टोरी शॉर्ट हम एक जागरिती का जीवन जीना है कई लोग परमेशर में इसलिए बढ़नी पारे कि उनको पाप याद आते हैं शर्मिंदा महसूस करते हैं उसके बाद उनको लगता है परभू हम लोग कितना अंगिकार कर लिए लेकिन हम लोग फिर से पाप में गिर रहे हैं एमेन फिर से पाप में गिर रहे हैं लेकिन जब उनको मान लेते हैं उनको छोड़ते हैं बाइबल कहती हम पर दया की जाएगी राइट समझ में आ रहा है लेकिन अगर हम कुछ चीजों से निकलना चाहते है मैं उसको बताना चाहता हूँ कि छुटकारा क्या होता है यह देख रहे हैं आप यह टी बैग है क्या है यह टी बैग यह टी बैग है हालेलुया यह चाय पत्ती का है ठीक है चाय पत्ती इसमें दाल दिया अगर मैं इस पानी को फेक भी दूँ और फिर से पानी दालू इसमें तो इसमें चाय पत्ती आएगी एमेन चुटकारा क्या होता है समझना परमेश्वर ने इस चीज को ही निकाल दिया यह टी बैक को ही निकाल करके फेक दिया इसको बोलते है चुटकारा क्या बोलते है चुटकारा इसको बोलते है टेलिवरेंस की परमेश्वर ने उखाल करके उन डुस्टात्माओं को फेक दिया लेकिन फेकने के बाद बाइबिल कहती है अभी भी तुम गंदे हो Amen क्योंकि उन्होंने इतनी गंदगी प्रभवेश्वा ने तो उन सबको साफ कर दिया लेकिन बाइबल के थी फिर भी हमारे जीवन में क्या है गंदगी है Amen यह कैसे निकलेगी पकड़ना बेटा यह कंदगी निकाले ब्रभव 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 फिर आके देख रहा हूं ब्रभव नहीं निकल रहा ब्रभव प्लीज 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 ब्रभव नहीं निकालेगा Amen क्योंकि परमेश्वर सिधानतों का परमेश्वर है God is a God of principles Amen Amen अपनका इक डायलोग है ना क्या डायलोग है अपना कि वी गेट डेलिवरेंस मतलब की हमें जादा वी डोंट गेट डेलिवरेंस वाल स्टैंडिंग इन प्रेर लाइन बट वी गेट डेलिवरेंस थूप्रेर लाइफ Amen Hallelujah अब मैं देख रहा हूं मेरे जीवन में दुष्टात्मा निकल गई है लेकिन फिर भी उसका इफेक्ट है फिर भी उसके चीज़े है फिर भी वो गंदी आदते मेरे अंदर है ठीक है मेरे लिए पास्टर ने प्रातना किया पोर्नोग्राफी वाली स्पिरिट निकली लेकिन फिर भी मेरे अंदर से मन करता है कि मैं रात में देखू, मैं अपने आपको छुप के देखू फिर भी मैं को लग रहा कि प्रभू मेरा deliverance हुआ की नहीं हुआ, उसके बाद क्या होता है नीचे लखना थोड़ा सा, उसके बाद कर देते हैं, हम लोग परमेशर के पास आते हैं Amen, और हम लोग थोड़ा सा प्रातना अतना करेंगे, वो और हमको दिखता है हाना, लेकिन जब हम लोग परमेशर के पास आते हैं और अपने पापों को अंगिकाई, प्रभू ने क्या निकाल दिया छुटकारा हमारा कर दिया टी बैग लेकिन जब हम लोग आते हैं और हम लोग पाप सिकार करते हैं मान लेते हैं पाप को तो ये गोलियां भी क्या होती है हम निकाल देते हैं तो confession एक spoon है confession एक spoon है जिससे हमारे पाप क्या हो जाते हैं? हम अंगी कार करते हैं और हमारे पाफ वो क्या होते? निकल जाते हैं लेकिन फिर भी यह बानी गंदा है Amen, Lord मैं जर्च किया, मेरा छुटकारा हुआ, ढुश्ट आत्मा निकली लेकिन फिर भी गंदा था और मैंने फिर पाप किया और फिर गंदा है प्रभू ये कैसे निकलेगा प्रभू ये कैसे निकलेगा बहुत समय लग जाएगा मैं कैसे छुटकारा पाऊंगा और हम लोग बार बार अपने पापों को सोचते रहते हैं बार बर अपनी गलतियों को देखते रहते हैं और हम लोग प्रातना करते हैं प्रभू छुटकारा करते हैं छुटकारा करते हम बैठे रहेंगे प्रभू छुटकारा करते हम दस मिटिंग में जाएंगे प्रभू छुटकारा करते लेकिन छुटकारा ऐसे नहीं आता है हम निकालेंगे परमेश्वर उनी को जागरित करता है जिनको परमेश्वर प्योर देखना चाहता है हमारा छुटकारा गंदे होने के लिए नहीं हुआ है हमारा छुटकारा एक प्योरेटी के लिए है सेंटिफिकेशन के लिए हम परमेशर की आग तब ही बनाये रखेंगे जब हम शुद्ध रहेंगे अम निकालेंगे प्रेरितो इकिताब अध्याय सत्रा सत्रा शैतान को खत्रा इस वात से अप्रेरितो अध्याय 17 उसका 17 वच्चन अतहा वै अराद्नाले में यहूतियो और भक्तो से और चौक में जो लोग उससे मिलते थे उनसे हर दिन बात विवात किया करता है हर दिन बात विवात कौन कर रहा है पालूस कर रहा है उसके आगे तब इपिकूरी और इस दोगी नहीं, sorry, अपन निकालेंगे यहना सत्रा सत्रा John 17, 17 यहना अध्या सत्रा उसका सत्रा अच्छा सत्य के द्वारा सुनन, सुनन, सुनन not by touch, but by truth Alleluia, you get some freedom by the touch of God, but you will get all the freedom by the truth of God Amen, क्या लिका है? सत्य के द्वारा, सत्य के द्वारा सत्य के द्वारा उन्हें पवित्र कर सत्य के द्वारा कौन करता है? परमेश्वर हमें प्राथना के द्वारा पवित्र नहीं करता Alleluia प्राथना तो कित्ते लोगों ने कित्ते बार करती है अभी जो स्ट्रगल कर रहा है बच्चा वो तो बोलेगा भाईया मैं रोज प्रातना कर रहा हूं प्रभू पवित्र कर नहीं हो रहा है पवित्रताई का स्टेंडर अलग है परमेशर का बचन कहता है I don't मैं तुझे पवित्र प्रातना जब हम करेंगे तो प्रभू हमें ऐसे स्टर पे लिए आएगा कि हम होंगे तो पवित्र प्रभू के सत्य से तो क्या लिखा है सत्य के द्वारा हमें क्या कर उन्हें पवित्र करता है कि पवित्र परमेशर कैसे करता है सत्य की द्वारा करता है पवित्र छुटकारे के बाद का प्रोसेस नहीं है छुटकारे के ब लेकिन अगर फिर भी वो मुझ पर attack कर रहे है तो मेरे पास एक हतियार है कि परमेशर जो कार्ट पे लटकाया गया ये ना येशु मसी मेरे ले कार्ट पे लटकाया गया Bible कहती है कि जो जो स्रापित है वो कार्ट पे लटकाया जाएगा येशु मसी मेरे ले श्रापित बना, ताकि मैं आशिशित बनूँ, येशु के नाम से कोई भी श्राप मेरे जीवन में काम नहीं करेंगे, ये तकरार है, आलेलूया, एमेन, लेकिन बाइविल कहती है, हम बार बार यही धोरी नहीं करते रहेंगे, एमेन, लेकिन बाइविल क आप पवित्र अरादना करने से नहीं, आप पवित्र प्रातना करने से नहीं, लेकिन परमेशर के वचन से होंगे, Amen, Amen, Hallelujah आप प्रातना करते रहोगे प्रभू इसको ठीक कर दे प्रभू मेरे जीवन में ये सारी चीजे है आप चारे होई पवित्र जीवन जीना आपनी जी पाओगे, क्योंकि आपका फोकस यहां पर है Amen, लेकिन अगर आप अपने जीवन में जाग रही ते किते लोग जागरिती चाहते हैं यहां पर किते लोग चाहते हैं कि I am a history maker Hallelujah, I will make history Amen, Amen, I will I will do something in the kingdom of God Amen, अगर आप जलन कर रहे हैं परमेशर से आज आपको एक secret बताने जा रहा हूँ हो सकता है कि यह आपका जीवन होगा आज गंदा परिशानिया, दिक्कते, श्राब बहुत सारी चीजे रुकावते, बहुत सारी चीजे हैं यह Amen, आप प्रातना कर रहे हो, पुवास कर रहे हो, कुछ नहीं और आप मेरी बात को गलत मत लेना Prayer has power, fasting has power Amen, because prayer and fasting changes me, not my God Hallelujah, prayer and fasting will not change God but it will change me आप उपास प्रातना करोगे, तो आप एक ऐसे जगे पर आजाओगे जो principles को follow कोने लगए, समझ में आ रहा है But my prayer and my fasting will not change this लेकिन अगर प्रभू के वचन में अगर मैं आ जाओ Hallelujah, कितने लोग तयार है Amen, अगर मैं प्रभू के वचन में अना, अना, उसका, मेरा प्याला उमड उमड के गिरे Hallelujah, ये क्या है? ये परमेश्वर का वचन है, Amen Bible कहती, उसके जल के स्नान से तुम्हें वो क्या करता है? पवित्र करता है, Amen आपको लग रहा है कि आप जब प्रातना कर रहे हो आप चर्च में आ रहे हो, वचन को सुन रहे हो, वचन को पढ़ रहे हो उसके बाद आपका जीवन में, आप परमेश्वर के वचन में आते जा रहे हो, आते जा रहे हो, आते जा रहे हो गंदा है, आपको समझ में आ रहा है लेकिन अब आप फोकस इसमें नहीं कर रहे हो लेकिन आप परमेशर के वचन में जा रहे हो वचन को अंगिकार कर रहे हो, संगती कर रहे हो प्रातना कर रहे हो और आप फोकस पापों पे नहीं लेकिन पापा पे कर रहे हो Amen, you are not focusing on पाप but you are in your पापा, Hallelujah आप फोकस कर रहे हो, कर रहे हो, कर रहे हो, कर रहे हो वो पानी गंदा है, और जड़ा दिख रहा है और जड़ा दिख रहा है, और जड़ा दिख रहा है लेकिन एक समय आता जाएगा चर्ज इश्यू मसी के नाम से आप परमेशर के साथ संगति करते रहोगे, वजन बोलते रहोगे, अचानक से, अचानक से, अचानक से, सारी चीजे साफ हो जाएगी, हमें दूसरी दुनिया बोल रही है, अपने आपको खाली करो, लेकिन प्रभू का वजन कहता है, अपने आपको परमेशर के वजन से भरो, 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 जब आप अपने आपको पर्मेश्वर से बढ़ने लगेंगे अर्थात परमेश्वर के बचन से हाँ गंदगी दिखेगी गंदगी आएगी थोड़े दिन तक लेकिन उसके बाद आपका जीवन सबको दिखेगा और इसमें परमेश्वर अपनी आग को फेजेगा और परमेश्वर आश्यर करम करेगा उसी टाइम पर कैमरा जाता है हालेलुया एमन सबज में आ रहा है रिसीव कर रहा है एमन आप बोल रहे हैं लो हाल भाईया 21 डेस फास्टिंग प्लीस प्रेवो में यह समस्य जाना चाहिए ओके जाएगी फास्टिंग एक जगह है जहां पर हम परमेश्वर की आवाज को सुनते है लेकिन फास्टिंग प्रेव हमसे करवाएगी क्या यही करवाएगी जब आप परमेश्वर के बच्छन में ढूप जाएगे आप सब कुछ छोड़के ओके लॉड मेरे जीवन में कर से ओके मान लिया तंत्र मंत्र जादू, टोना, निम्बू, मिर्ची सब हुआ है मेरे जीवन में लेकिन एक बात मैं जानता हूँ याकुब पर कोई तंत्र मंत्र नहीं चलेगा आप जब आप बोल रहे हो कि Lord, I know ठीक है Yes, I am struggling Yes, मेरी शादी नहीं हो रही Yes, मेरे को जॉब नहीं लग रही लेकिन तू यहवाही रहे है मतलब आप क्या कर रहे हो आप क्या कर रहे हो आप अपने आप को उसके वचन से अपना स्थान ले रहे हो आपको बता है आपको बता है वाई वी अर फेलिंग तुमको बता हूँ एक चीज जवानों को तुम क्यू आग में नहीं आ पा रहे हो यू डोंट है वाई डिवोशन लाइफ आपको लगता है I am a Sunday Christian कुछ लोग CEO Christians है Christmas, Easter only Amen और कुछ लोग prayer भी सिफ संडे हो करते है ओ प्रभू भाईया मेरे को देख रहे है नहीं होगा लेकिन जब आप struggle कर रहे हो struggle करने में आप परमेशर के नान को लेते जा रहे हो चाज गंदगी दिखेगी आपको लेगा कुछ फरक नहीं पढ़ रहा और दिख रहा है और दिख रहा लेकिन जब आप परमेशर के बचन पर फोकस करते चले आओगे अर्थाद अपने बातों को प्रगट करते चले जाओगे परमेशर के बचन पर चलते चले आओगे अपने आप सारी गंदगी सारी चीजे जो भी पीडियों से चला आ रहा है जो भी बाते पीछे से चले आ रही है जो भी पाप आपको दबा रहा है वो सब बाइबिल कहती है मैं तुमारे पाप जो लाल रंग के है उसे हिम की तरह उचुछाल कर दूगा वो कैसे करता है? ऐसे करता है वी नीड गौड's word नोट ओली वर्ड वी नीड तरुट अव गौड's word क्योंकि सत्य हमें स्वतंदर करता है येशु को छूने से कुछ लोग स्वतंदर हुए येशु की उपस्ति से कुछ लोग स्वतंदर हुए लेकिन बाइबिल कहती है येशु के सत्य को जानने से लोग स्वतंदर हुए परमेशर तुम्हारे मन में करेगा इसलिए संगती बहुत जरूरी है परमेशर के बचन सत्य को मानना मतलब आई भी मैं रिखा आपस में मिलना मत छोड़ना यू है लोड, ओके, I am struggling but I will go to church, I will go for youth meeting I will go, okay Lord मुझे खड़े होने मिले या ना मिले मुझे मेरा टैलेंट लोग देखे ना देखे but मैं हाप के लिए जा रहा हूँ Lord और जब आप परमेशर के सामने कड़े हो जाते हैं, आप आस रिसीवी करते रहते हैं, करते रहते हैं, खरते रहते हैं एक ताइम आता है church, जो आपके private battle है, वो public हो जाते हैं, आमेन दाउद की private battle में वो भालू और सेर को मार रहा था उसकी public battle में वो कोलियाद को ला दिया, आमेन आपकी private battle से जो public में आ जाते हो, उसके बाद परमेशर एक बड़ा छुटकारा देता है आमेन, बट मेरा संदेश आपको सिफ छुटकारा देना नहीं है, मेरा संदेश आज का ये है, कि परमेश्वर हमें जागृत करना चाहता है, एक जागृती का जीवन ऐसा रहता है, ये लाल रंग का, दुनिया के लोग क्या, न्यू एजस बोलते हैं उसको, उलोग बोलते हैं Empty Yourself, क्या बोलते हैं? You do certain Tantra Mantra and you do, क्या बोलते हैं लोग? अपने आपको Empty कर ऊपट, प्रभू का वचन हमें Empty करने को नहीं बोलता है, फिल करने को बोलता है, परिपून होने को बोलता है, Amen, और हम परिपून होते जाते हैं, होते जाते हैं, एक टाइम आता है, लाल र कर रहे हैं, क्योंकि आपका प्राथना का जीवन नहीं है, आपका वचन का जीवन नहीं है, हाँ, आप काम कर रहे हो, यूदस के समार, लेकिन आप हाइट कर रहे हो, और आप क्या कर रहे हो, आपका वचन का लाइफ नहीं है, तू भी फ्रेंक, Amen, आप रिचर विया के साथ तो इसका मतलब यह नहीं, same anointing I will follow Amen, ऐसा नहीं होता है भाई Hallelujah Amen, Elia Elisha के साथ था तो उसको वही अभी शेक मिला, अभी शेक मिलेगा, लेकिन maintenance हमारी purity करेगी Maintain हमारा परमेशर के साथ जो रिष्टा है आपको बता है, कुछ बच्चे उटपटां काम करते मेंको तो जादा बता है तो मेरे को मालूम चल जाता है कि यह ना प्राथना नहीं कर रहा है यह ना वचन नहीं पड़ रहा है तभी के लिए यह इसली फ्लो हो जा रहा है बाइबल कहते है, मैंने अपने दिल में तेरे वचनों को रख लिए तेरे विरुद पाप ना करूँ लेकिन कुछ हमारे जवान लोग फेल कि हो जाते है यह ना बचन को मानना और उसका भालन करना है केवल परमेशर की योजना जानने से कुछ नहीं होता योजना को पूरी करने से होता है चर्च बाइबल कहती है जवान, तुम लोग परमेशर के हातों में दीर के सवान हो कितने लोग उपयोग में आना चाहते हैं मैं जादा बोलना नहीं जादा बहुत समय ले लिए ऐसा बोल बोल के क्यों ना हम लोग खड़े हो जाएंगे